Hello दोस्तों, Desi Nuskhe में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पुरुषों में शुक्राणु और वीर्य किस उम्र में बनना शुरू होते हैं और किस उम्र तक बनते रहते हैं। क्या पुरुषों में ऐसी कोई उम्र या आयु होती है जिसके बाद पुरुषों में शुक्राणु और वीर्य बनना बंद हो जाते हैं और पुरुष संतान जनन में अक्षम हो जाता है? तो आज के वीडियो में आपको ये पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। वीडियो बहुत ज्ञानवर्धक है, लाभदायक है। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो दोस्तों, पुरुषों में वीर्य या शुक्राणु जनन की जो क्रिया है इसको spermatogenesis कहा जाता है। स्पर्म का अर्थ होता है शुक्राणु और जेनेसिस का अर्थ होता है जनन, यानी शुक्राणु जनन। पुरुषों में शुक्राणु जनन की क्रिया पुरुषों के अंडकोशों में होती है, यानी टेस्टिस में होती है। टेस्टिस लिंग के नीचे स्थित दो गोलाकार अंडाकार रचनाओं के रूप में होते हैं, जिन्हें सामान्य भाषा में गोलियां या बॉल्स कहते हैं। शुक्राणु जनन की यह क्रिया पुरुषों में लगभग 12-13 वर्ष की आयु में स्टार्ट होती है। तो दोस्तों, आपको पहले सवाल का जवाब मिल गया कि पुरुषों में शुक्राणु और वीर्य कब बनना शुरू होते हैं, 12-13 साल की उम्र में। शुक्राणु जनन की क्रिया यानी spermatogenesis को हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं, जिसमें एक तो स्पर्म का बनना है और दूसरे वीर्य का बनना है। वीर्य और शुक्राणु में यह अंतर होता है कि शुक्राणु तो बनते हैं टेस्टिस में और वीर्य उस लिक्विड को कहते हैं जिसके अंदर शुक्राणु मौजूद रहते हैं। वीर्य तीन ग्रंथियों में बनता है, जिनमें से एक का नाम होता है प्रोस्टेट ग्लैंड, जो यूरिनरी ब्लैडर के ठीक नीचे होती है, और दो सेमिनल वेसिकल्स जो कि यूरिनरी ब्लैडर यानी मूत्राशय के पीछे स्थित होती हैं। जब इजैकुलेशन होता है तो टेस्टिस में मौजूद शुक्राणु और प्रोस्टेट ग्लैंड और सेमिनल वेसिकल से वीर्य आपस में मिलकर बाहर निकलते हैं। शुक्राणु जनन की जो क्रिया पुरुषों में शुरू होती है यह 12-13 वर्ष की आयु में शुरू होती है और बहुत ही कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म होती है। इसमें विभिन्न हार्मोन्स भाग लेते हैं, जैसे कि दिमाग में मौजूद हाइपोथैलेमस और pituitary से निकलने वाले हार्मोन्स। ये हार्मोन्स पुरुषों के टेस्टिस को testosterone नामक हार्मोन बनाने के लिए प्रेरित करते हैं और testosterone हार्मोन के प्रभाव से spermatogenesis शुरू हो जाता है। एक बार जब यह क्रिया शुरू हो जाती है तो पुरुषों में लगातार चलती रहती है, यानी चौबीसों घंटे, ये कभी रुकती नहीं है। अब सवाल है कि क्या कोई ऐसा पॉइंट होता है पुरुषों की आयु में कि जब spermatogenesis बंद हो जाता है? नहीं दोस्तों, पुरुषों में spermatogenesis आजीवन चलते रहने वाली प्रक्रिया है, यानी एक बार जब यह प्रक्रिया शुरू हो जाती है उसके बाद फिर कभी खत्म नहीं होती। लेकिन साथ ही यह भी बताना जरूरी है कि spermatogenesis की क्रिया 40 वर्ष के बाद कम होनी शुरू हो जाती है और 60 वर्ष के बाद spermatogenesis की क्रिया बहुत ही ज़्यादा धीमी पड़ जाती है, लेकिन चलती ज़रूर रहती है। यानी हम कह सकते हैं कि एक पुरुष जीवन भर संतान पैदा करने की क्षमता रखता है। तो दोस्तों, सारी वीडियो का सारांश यह है कि पुरुषों में शुक्राणु और वीर्य 12-13 वर्ष की आयु में बनना शुरू होते हैं और फिर आजीवन बनते रहते हैं। ये और बात है कि 60 वर्ष के बाद यह प्रक्रिया बहुत धीमी पड़ जाती है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो ऐसी ही और वीडियोज़ के साथ आपसे जल्दी ही मुलाकात होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।